जिस कालपनिक भहे की आपने बात की तुंक उसी कालपनिक भहे को लेकर कश्मी में पिछले 30-35 साल से इस खेल को रचा जा रहा है। वहाँ पर कामियादी उनको नहीं मिली। क्या संभव है कि डेश में ऐसा हो सकता है इतना लंबा इस तरह का संगर्श हो सकता है। क्या इस तरह के आशनका है दिल्ली के हालात आज कुछ लोग ये चाहते हैं कि कश्मीर जासे बन जाएं लड़के पत्थर लेके निकले पुलिस को मानना शुरू कर दे कहीं से किसी के पास भी गोलियां आ रही है वो गोलियां चला रहा है प्लानिंग करके ऐसे घेटोस बना उपर एसिड डाला जाता है जाफराबाद में भी एसिड डाला जाता है यानि एक पैटन आप पूरा पैटन फॉलो कर रहे हैं जगे जगे आपने एसिड इखटे कर लिया आपने पैट्रोल बम इखटे कर लिया आपने पत्थर इखटे कर लिया आपने मन में जहर भर दिय कि पुलिस वाला मतलब एक बुड़ी औरत वो पुलिस वाले को इट मार रही है पुलिस वाला तुमें बचाने के लिए आ रहा है कि मारने के लिए और फिर गर्व से बता रही है कि मैं पुलिस वाले को मार रही थी और नाली में मेरा पैर चला गया इतनी नफरत इतनी नफरत मन में भरती है कल कनहिया की रैली में एक बच्चे का वीडियो आया वो बच्चा जो बोल रहा है वो बच्चा अपने आप में वो एक टेरिरिजम की सोच है वो देश में ये बच्चे बढ़े हो के कभी हाथ साथ में चलेंगे क्या तो ही भी बात होता है यह जहर इस देश में नहीं चलने दिया जा सकता है